दोस्तों नमस्कार खबर दिन भर में आपका बहुत बहुत स्वागत है राहुल गांधी ने विकास का वादा दुहराते हुए कहा कि कांग्रेस बंद कमरे में फैसले नहीं लेती हम जनता के बीच वादा करते हैं कि असम विकास के पत पर आगे बढ़ेगा बामबे हाई कोट ने आज मुंबई के पूर्वे पुलिस कमिशनर परमबीर सिंग की आचिका पर सुनवाई करते हुए उनसे ही सवाल पूछा कि आखिर जब सचिन वाजे के जरिये ग्रिह मंत्री अनिल देश्मुक सो करोड की उगाही का काम करवा रहे थे तब ग्रिह मंत्री के खिलाब आपने फाई यार दर्ज क्यों नहीं करवाई तब आप खामोस क्यों थे दरसल बामबे हाई कोड परमबीर सिंग की उसी आचिका पर सुनवाई कर रहा था जिसमें उन्होंने अपने तबादले को चुनोती दी है परमबीर सिंग की दलील है कि राज सरकार ने उन्हें जबरन ट्रांसपर कर दिया है MCP सुप्रीमो शरत पवार अपने गॉल्ब लेडर के आपरेशन के लिए मुंबई के ब्रीच कंडी एस्पताल में भरती हो गए है आज सुबह पवार की संसत बेटी सुप्रिया सुले ने हास्पिटल में अखबार पढ़ते हुए उनकी फोटो सोसल मेडिया पर शेयर की इस दवरान डिप्टी सियम अजित पवार एम स्वास समंत्री डाक्टर राजिस्टो पे भी डाक्टरों के साथ नजर आए सुप्रिया सुले ने ब्रीच केंडी हास्पिटल के डाक्टरों और मेडिकल स्टाप के वेवहार की सराना करते हुए अपने पिता के रूटीन कारे पर खुशी जताए राश्टवादी नेता और कारकरता अपने सीनियर नेता के सिग्र स्वस्तलाब की कामना कर रहे है बॉलिवूड अभिनेता एजाज खान को नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरों ने आज मुंबई एरपोर्ट से गिरफतार कर लिया एजाज खान पर ड्रक्स मामले में एक कारवाई हुई है एरपोर्ट से गिरफतारी के बाद एंसीबी की टीम ने पहले एजाज खान को मेडिकल चेक अप कराया और उसके बाद पूश्ताज के लिए एंसीबी मुख्याले लेकर गई बिग बॉस के प्रतिभागी रह चुके एजाज को वर्स 2018 में भी नौइमबई की एंटी नार्कोटिक सेल ने मुंबई के एक होटल से गिरफतार किया था तब उनके पास से एक्ष्ट्रेक्सी टेबलेट की आठ प्रतिबंदित गोलियां बरामद हुई थी पस्चिम बंगाल में चल रहे हैं दूसरे चरण के चुनाओ के बीच टीमसी के सलाकार प्रशांत किसोर का एक सर्वे लीक हो गया है सर्वे के नुसार नंदी ग्राम में ममता बैनर जी की हार हो रही है जबकि बीजेपी भारी बहुमत से जीत रही है ध्यान देने वाली बात यह है कि राजनितिक रणितिकार प्रशांत किसोर ने दावा किया है कि बंगाल सिर्फ अपनी बेटी को चाहता है अपने ट्वीट में प्रशांत किसोर ने यह भी लिखा कि दो मई तक मेरे आखरी ट्वीट का इंतजार कीजिए महराष्ट्र पुलिस अकादमी के उपनिरिक्षकों के 178 सत्र के दिक्षांत समारों में आज सियमु दोठाकरे ने कुछ ऐसा कह दिया जिसने पुलिस बलों का मनोबल बढ़ा दिया है करकरम को आनलाइन सम्बोधित करते हुए दोठाकरे ने कहा कि रूप बदलने वाले विशानू और स्वरूप बदलने वाले अपराज से लड़ने वाले पुलिस बलों का सोर्य गौरवास्पद है दरसल इंटिलिया केस में पियाई सचिन वाजे की करतू से दागदार हो चुकी मुंबई पुलिस को मुख्यमंत्री के इस संबोधन ने बड़ी राहत दी है इसे पुलिस की छबी को ठीक करने की कोसिस भी मानी जा रही है देश्ट में जहां मोधी सरकार के क्रिशी कानूनों का बिरोज चला है वहीं महराष्ट की महाविकास आगारी सरकार इन कानूनों को राज में लागू करने की रणिती पर काम करने में जुटी है मुंबई में आयोजीत एक बैठक में इसका नजारा देखने को मिला दरसल राज सरकार ने क्रिशी कानूनों की खामी और खूबियों का आकलन करने मंत्री मंदल सरकी एक उप समीती का गठन किया है आज डिप्टी सियम अजीत पवार की अध्यक्षता में इस समीती की एक बैठक हुई जिसमें तमाम मंत्रियों ने हिस्सा लिया समीती की बैठक में कानून को लागू करने से राज में किस तरह की मुस्किलें हो सकती है इस पर मंत्रियों ने चर्चा की बतादा कि मोधी सरकार ने फिलाल 18 महीनों तक इस कानून को ठंडे वस्ते में डाल दिया है नविमबई के एरोली सेक्टर पांच में उस वक्त हड़कम पंच गई जब यहां के एक बैंक एटियम में अचानक आग लगई यह एटियम पंजाब नेशनल बैंक का बताया जा रहा है घटना बीती देर साम का है बताया जा रहा है कि एटियम में शॉर्ट टर्किट के कारण आग लगी और देखते ही देखते है पूरा एटियम सेंटर धूदू कर जल उठा गनीमत रही कि यहां कोई हताहत नहीं हुआ दमकल विभाग की भारी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया है नविमबई में बढ़ते करोना को देखते हुए अब सनिटाइजेशन के लिए नए उपकरणों का सहरा लिया जा रहा है वास्टी के विश्णुदास भावे सभागार में महानगर पालिका ने ऐसे आठ एलेक्टरानिक उपकरण लगवाए हैं तो यहाँ बिना केमिकल छोड़े एक घंटे के भीतर पूरे अडिटोरियम को सनिटाइज कर देंगे यह एक तरह के लेजर सनिटाइजर हैं जो आधूनी तकनीक से लेस हैं और कुछ ही देर में इलाके को विश्णुमुक्त करने में शक्षम है महराष्ट में आज चत्रपते शिवाजी महराज की जैनती मनाई जा रही है राज्य के मुख्यमंत्र उद्व ठाकरे ने चत्रपते शिवाजी महराज की प्रतिमा पर हार चढ़ा कर उनका अविवादन किया शत्रपती श्रिवाजी महराज को महराश्ट का आरद दैवत माना जाता है इनकी जैनती 19 फरवरी को भी मनाई जाती है इस दिन सिवसेना की ओर से जस्न मनाई जाता है चत्रपती सिवाजी महराज को अभिवादन पेस के आई साउसर पर जैभवानी जैश्रिवाजी के उद्गोश से परिसर गुंजाय मान रहा यहाँ सिवसेनिकों के साथ बड़ी संख्या में नागरिक भी मौजूद थे आज के बुलेटीनों बस इतना ही दीजिये हमें इजादत लेकिन आप दूसरी खबरों के लिए देखते रहे हैं खबरों का नया अड़ा TV1 इंडिया नमस्कार